हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं यूपी के द्वारा एनएचएम की वैकेंसी जारी की थी सीएचओ की। अगर आप लोग इस आवेदन फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। फॉर्म के डिटेल्स के बारे में अगर आप लोग को जानना है तो इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है। वीडियो का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आवेदन करने के लिए ये लिंक जो है वो एक्टिवेट हो चुकी है। स्टार्टिंग जो डेट है 30 जून 2021 है। आवेदन फॉर्म सबमिट करने की जो लास्ट डेट है 20 जुलाई 2021 तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन अप्लाई करने से संबंधित यहाँ पे इंफॉर्मेशन डिटेल्स बताई गई हैं, आप इसको पढ़ लीजिएगा ज़रूर। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको एक चेक बॉक्स मिलेगा, इस पर आपको ट्रिक मार्क करनी है। यहाँ पे आपको दो बटन मिलेगा, पहली बार कर रहे हैं तो इस ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप लोगों ने Registration कर रखा है तो यहाँ सेकेंड ऑप्शन को चूज़ करके आप लॉगिन करके फॉर्म को अप्लाई करेंगे। फर्स्ट टाइम जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे यहाँ प्रोसीड टू रजिस्टर्ड के बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज डिस्प्ले होगा, यहाँ पे आपको क्लोज कर लेना है। आपको ये बता दें कि इस आवेदन फॉर्म के लिए आपको एप्लीकेशन फ़ी नहीं पेमेंट करना है। आप चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करेंगे, आवेदन फ़ी आपको नहीं पेमेंट करना पड़ेगा। तो अगला पेज डिस्प्ले होने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको अपने पोस्ट को सेलेक्ट कर लेना है। पोस्ट को सेलेक्ट करते ही यहाँ पे पोस्ट कोड ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे थोड़ा सा कर लेना है। यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है। आपका जो नाम लिया जाएगा वो आपके मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ के सर्टिफिकेट में जिस प्रकार से आपका नाम लिखा रहेगा वही नाम आपको इस बॉक्स में लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है, वही मोबाइल नंबर दोबारा से आप यहाँ लिखेंगे। उसके बाद मेल आईडी इस बॉक्स में आपको लिखना है एंड वही मेल आईडी आपको फिर से दोबारा यहाँ पे लिख लेनी है। कैप्चा कोड यहाँ पे आपको लिखना है। सो कैप्चा कोड अभी डिस्प्ले नहीं हो रहा है, यहाँ पे देखिए डिस्प्ले हो गया कैप्चा कोड, ये कैप्चा कोड डिस्प्ले हो रहा है, आपको इस बॉक्स में लिखना है। सभी जानकारी को लिखने के बाद सबमिट के बटन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक पॉपअप की तरह मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ पे आपको ओके के बटन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपकी जो Registration है वो कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पे आपको नोट्स में एक मैसेज आपको शो होगा, you have been signed up successfully, kindly complete your application form by using the credential share on your email ID and contact number. ठीक है, तो आपको अपने कॉन्टैक्ट नंबर और मेल आईडी को शेयर करना पड़ेगा, यानी कि चेक करना पड़ेगा आपके जो Registration है वो कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे आपको Registration एप्लीकेशन नंबर आपको मिल जाएगा। देखिए अभी आप फिलहाल लॉगिन है और यहाँ ऊपर की तरफ आपको कोई ऑप्शंस नहीं मिल रहा है फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। ठीक है, तो आपको अप्लाई के जो ऑप्शंस है उसको लाने के लिए सबसे पहले आपको लॉग आउट करना पड़ेगा। लॉग आउट करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको यूज़र आईडी लिखना है और यहाँ पे पासवर्ड लिखना है। यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको कहाँ से मिलेगा, आपको अपने मेल आईडी में जाना है, क्योंकि मोबाइल नंबर पे ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको तुरंत प्राप्त नहीं होगा। तो जो भी आप मेल आईडी लिखेंगे उसी मेल आईडी पे इन्फॉर्मेशन आपको दिया जाएगा, आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड। यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, मोबाइल नंबर और मेल आईडी दोनों एक्टिव आपकी होनी चाहिए।
यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको लिखने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिल जाएगा लॉगिन का, यहाँ पे क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे तो आप फिर से लॉगिन हो जाएंगे और यहाँ ऊपर आपको देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा click here to fill application form. यहाँ नीचे आपकी इन्फॉर्मेशन डिटेल्स दिखाया जाएगा, ऊपर आपको एक मैसेज भी डिस्प्ले किया जाएगा, इसको आप पढ़ लीजिएगा, इसमें जो भी इंफॉर्मेशन है आवेदन से संबंधित है। ठीक है, आवेदन फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ इस ऑप्शन पे ज़रूर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ऐसा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको इस आवेदन फॉर्म को अप्लाई करने के लिए ऊपर आपको नोटिस इंपॉर्टेंट मिलेगा। इसमें आपको आवेदन को अप्लाई करने से संबंधित क्वालिफिकेशन के बारे में बताई गई हैं। अगर आप लोग को क्वालिफिकेशन नहीं पता है तो यहाँ पे आप क्लिक करके क्वालिफिकेशन को आप जान सकते हैं। अब जैसे ही नीचे करेंगे तो यहाँ पे आपकी पोस्ट क्या सेलेक्ट करेंगे वो आपको डिस्प्ले किया जाएगा। यहाँ पे आपको अपने जेंडर को सेलेक्ट करना है कि आप मेल हैं या फीमेल हैं। उसके बाद आपको अपने एग्जामिनेशन सिटी को यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आप कहाँ पे एग्ज़ाम देना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप अपने मन मुताबिक एग्ज़ाम सेंटर आप चूज़ कर सकते हैं। आपको यहाँ पे तीन एग्जामिनेशन सेंटर को चूज़ करना है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप यूपी के निवासी हैं। अगर आप यूपी के निवासी हैं तो येस करेंगे, अगर आप नहीं रहेंगे तो नो करेंगे। यदि आप नो करेंगे तो यहाँ पे आपको ओनली जनरल कैटेगरी में लिया जाएगा। अगर आप यूपी के निवासी रहेंगे तो इसमें आपको कई सारी कैटेगरी मिल जाएंगी। जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपकी जो डेट ऑफ बर्थ ली जाएगी वो आपके दसवीं के सर्टिफिकेट से डेट ऑफ बर्थ लिया जाएगा। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करते ही यहाँ पे आपका कितना एज हो जाएगा वो आपको बता दिया जाएगा। 20 जुलाई 2021 से आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे ली जा रही है। उसके बाद अगर आप विकलांग हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो यहाँ पे आप येस करेंगे। एंड उसके बाद आप किस प्रकार के विकलांग रहेंगे वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। यदि आप विकलांग नहीं है तो नो के ऑप्शन पे आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपकी जो डाटा है वो सेव हो जाएगी। उसके बाद ओके के बटन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने पिता का नाम लिखना है, यहाँ पे आपको अपने माता का नाम लिखना है। मैरिटल स्टेटस आपको बतानी है कि आपका शादी हो चुका है या शादी नहीं हुआ है। उसके बाद ऑलरेडी आपका नेशनलिटी इंडियन रहेगा, आपको इसमें छेड़छाड़ नहीं करनी है। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको अपने परमानेंट एड्रेस को लिखना है। जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है उसे लिखने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा इस परमानेंट एड्रेस सेम एज, तो यहाँ पे आपको येस कर लेना है अगर आप सेम पते पे रहते हैं तो। अगर आप दूसरे पते पे रहते हैं तो वहाँ का भी एड्रेस आप इसमें दे सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ नो पे क्लिक करना पड़ेगा और उसके बाद ये एड्रेस आप लिखेंगे। यहाँ पे एड्रेस डिटेल्स ऐड करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी जो डाटा है वो सेव हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने क्वालिफिकेशन को ऐड करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे टेंथ की क्वालिफिकेशन देनी है। टेंथ की क्वालिफिकेशन बिल्कुल कंपलसरी है, यहाँ पे आपको टेंथ की क्वालिफिकेशन देना ही है। सबसे पहले यहाँ पे नेम ऑफ द बोर्ड लिखना है, आप किस बोर्ड से ये क्वालिफिकेशन किए हैं। उसके बाद आप ये क्वालिफिकेशन किस ईयर में क्वालिफाई किए हैं। उसके बाद यहाँ पे इंस्टीट्यूट का नाम लिखना है, यानी कि आप अपने स्कूल का नाम लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट आपको लिखना है कि आप साइंस से या आर्ट साइंस से पास हुए हैं वो।
आपकी जो परसेंटेज है आपका कितना है वो आपको यहाँ पे लिख लेनी है। टेंथ की क्वालिफिकेशन ऐड करने के बाद नीचे आपको आ जाना है। यहाँ पे इंटरमीडिएट की क्वालिफिकेशन मांगी गई है। अगर आपको इंटरमीडिएट की क्वालिफिकेशन देनी है तो दे सकते हैं, चाहे आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। आपका जो इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन है दसवीं की क्वालिफिकेशन, उसके बाद आपकी यहाँ पे जो मेन क्वालिफिकेशन मांगी गई है जीएनएम, एएनएम या जो भी मांगा गया है वो क्वालिफिकेशन आपको बिल्कुल अनिवार्य रूप से सबमिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन डिटेल्स को देना पड़ेगा, इसको आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जीएनएम या बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बीएससी नर्सिंग की आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। इनमें से जो भी क्वालिफिकेशन है उससे आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने बोर्ड को लिखना है कि आप ये क्वालिफिकेशन किस बोर्ड से क्वालिफाई किए हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके क्वालिफिकेशन किस ईयर में क्वालिफाई हुए हैं वो, और उसके बाद यहाँ पे आपको परसेंटेज लिख लेनी है। अपने एसेंशियल क्वालिफिकेशन को ऐड करने के बाद आपके पास अगर मास्टर डिग्री है तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं, चाहे आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अगले ऑप्शन में आपसे कहा जा रहा है कि यूपी नर्स में मिडवाइफ काउंसलिंग में अगर आपने Registration किया है और उसका प्रमाण पत्र आपके पास है तो आप यहाँ पे यस करेंगे और उसके बाद वो प्रमाण पत्र की Registration नंबर आप यहाँ पे लिखेंगे। अगर आपने Registration नहीं किया है तो यहाँ नो के बटन पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे you are not eligible for this post, यानी कि आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको अपने Registration नंबर को लिख लेना है। Registration नंबर लिखने के बाद यहाँ पे आपको एक बटन मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी जो डाटा है वो सेव हो जाएगी। उसके बाद आप नेक्स्ट प्रोसीड पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। सबसे पहले आपको अपने फ़ोटो को अपलोड करना है। आपकी जो फ़ोटो होनी चाहिए तीन महीने का पुराना आपका फ़ोटो यहाँ पे ले लिया जाएगा, उसके बाद का नहीं होनी चाहिए। कलर पासपोर्ट साइज की आपकी फ़ोटो होनी चाहिए। यहाँ पे क्लिक here to upload के बटन पे क्लिक करके आप फ़ोटो को अपलोड करेंगे। उसी प्रकार सिग्नेचर और आपको अपने मैट्रिकुलेशन की सर्टिफिकेट, यूजी की सर्टिफिकेट को आपको अपलोड करना है, यानी कि अंडर ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट। उसके बाद आपको अपने Registration के सर्टिफिकेट को अपलोड करना है, जो आपकी Registration सर्टिफिकेट है यूपी का, उसको अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद आपको अपने कास्ट सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। यहाँ पे यूजी की जो सर्टिफिकेट मांगी गई है इसमें आपको अपने जो आप क्वालिफिकेशन ऐड करेंगे वो क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। सो चलिए यहाँ पे एक एक करके हम अपलोड करके आपको दिखाते हैं। यहाँ क्लिक here to upload के बटन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ब्राउज के बटन पे क्लिक करना है और जहाँ पे आप फोटो रखे हैं वहाँ पे जाना है। उसके बाद आपको फोटो को सेलेक्ट करना है और यहाँ ओपन के बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपकी जो फाइल है वो अपलोड हो जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं फाइल अपलोडेड सक्सेसफुली। उसके बाद यहाँ पे क्लोज के बटन पे क्लिक कर लेना है। सो चलिए यहाँ पे हम सारा डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लेते हैं। ओके गाइस, तो यहाँ पे हमने सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर लिया है। फोटो और सिग्नेचर आपके जेपीजी फॉर्मेट में मांगी गई हैं और अदर जो आपकी डॉक्यूमेंट्स मांगी गई हैं उसे आप पीडीएफ फाइल भी अपलोड कर सकते हैं, चाहे आप जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। एक एमबी की मैक्सिमम साइज यहाँ पे मांगी गई हैं।
सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद नीचे आपको आना है, कैप्चा कोड आपको डिस्प्ले हो जाएगा, वो आपको यहाँ पे लिख लेना है। कैप्चा कोड लिखने के बाद आपको यहाँ पे एक चेक बॉक्स मिलेगा I agree का, यहाँ पे आपको टिक मार्क करनी है। फॉर्म को सबमिट करने से पहले आप लोग प्रीवियस डिटेल्स को जरूर चेक कर लीजिएगा यहाँ पे क्लिक करके। इसमें आप अपने डिटेल्स को वेरीफाई कर सकते हैं कि कहाँ पे आपने क्या-क्या लिखा है। वेरीफाई करने के बाद आप इसे कट कर लीजिएगा। उसके बाद आप यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करते ही एक मैसेज डिस्प्ले होगा, यहाँ पे आपसे सहमति मांगेगा कि क्या आप इस आवेदन फॉर्म को कंप्लीट सबमिट करना चाहते हैं। अगर आप सबमिट करना चाहते हैं तो ओके के बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज डिस्प्ले किया जाएगा, आपको यहाँ पे इसको रीड कर लेना है और उसके बाद I agree पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपकी जो आवेदन फॉर्म है यहाँ पे आपको एक नोट्स में मैसेज शो होगा कि your application form submitted successfully. आपको यहाँ पे चेक कर लेना ज़रूरी है। आपकी जब फॉर्म सबमिट हो जाएगी तो यहाँ पे सबमिटेड सक्सेसफुली ज़रूर दिखाएगा स्टेटस। उसके बाद इस आवेदन फॉर्म को अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो ऊपर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट का, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको प्रिंट करने का ऑप्शंस मिल जाएगा, चाहे आप इसे प्रिंट कर सकते हैं, चाहे आप इसे सेव करके रख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इस आवेदन फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं बिल्कुल आसानी तरीके से। मैंने आपको सारी चीज़ें बता दिया है। वीडियो आप लोग को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को गाइस सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम आपसे मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।